अब आ जाएंगे हम promoter, ठीक है, लास्ट टॉपिक इसका। आ जाइए, आ जाइए promoter पे। Debenture issue, issue to promoter. सबसे पहला आपको समझना होगा कि सर promoter कौन होता है। मान लो एक व्यक्ति है और उसको एक बिजनेस का आइडिया आया, एक बिजनेस का इसके दिमाग में आइडिया आया कि हम चलो ये बिजनेस स्टार्ट करते हैं, और इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए ये बहुत सारे स्टेप्स फॉलो करेगा। हम एक बिजनेस को स्टार्ट करते हैं सर, let's suppose कि हम एक बुक बनाएंगे, बुक बनाने के एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं। मार्केट के अंदर हम एक काम करते हैं, एक अपना टेन ईयर लेके आते हैं, बच्चों को बेचेंगे। आइडिया आया क्योंकि मार्केट में फिलहाल आपका सिर्फ एक ही राइटर है, that is Shivdas and sons, बाकी अदर राइटर है वो ना के बराबर ही है मान के चलो। तो हम उनसे अ-, मतलब कि हम एक इनका कॉम्पिटिटर बनना चाहते हैं मान लो। इसको करने के लिए हमने सोचा सारी चीजें हम रूल रेगुलेशन से करेंगे, तो हम एक बना लेते हैं एक अपनी कंपनी टेन ईयर, नाम ही रख देते हैं हम कंपनी का ten year private limited, private limited या लिमिटेड रख लेते हैं, टेन ईयर लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड रख लिया हमने नाम। नाउ जब हम इस कंपनी के नाम को रखेंगे तो सबसे पहले हमें कुछ बेसिक्स से काम करने होंगे, यानी जो ये नाम रखने हैं उसके लिए हमें कुछ बेसिक एक्टिविटी करना पड़ेगा, बेसिक वर्क करना पड़ेगा। सर सर बेसिक वर्क क्या करना पड़ेगा? सर बेसिक वर्क ये करना पड़ेगा कि हमें अपने कंपनी को नंबर वन रजिस्ट्रेशन कराना होगा, नंबर टू हमें कंपनी के लिए पहले से ऑफिस ढूंढना होगा, नंबर थ्री कंपनी के लिए हमें एडवर्टाइज करना होगा कंपनी चलने से पहले। तो जब रजिस्ट्रेशन कराएंगे तो हमें कोई चार्टेड अकाउंटेंट हायर करना होगा, इसको पैसा दिया हमने, मान लेते हैं लेट सपोज पचास हजार। ऑफिस जहां रेंट पे लिया, क्योंकि जब हम रजिस्ट्रेशन कराने जाएंगे तो हम बताएंगे ना कि हमारा ऑफिस यहाँ पे है, काम अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, पहले हम रजिस्ट्रेशन वर्क कर रहे हैं। तो एक ऑफिस लिया जिसका किराया सपोज करो दस हजार है। एडवर्टीजमेंट वगैरह करेंगे हम, जब रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो हम बोलेंगे कि हमारे कंपनी का स्टैंप है, सारी चीजें बताएंगे, तो हम रजिस्ट्रेशन वगैरह करेंगे। यानी यहाँ पे मान लो कि हमारा सपोज एक हजार रुपये का खर्चा आ गया एडवर्टीजमेंट में, नॉर्मल सा।
जब हम ये सारे खर्चा कर देंगे, यानी टोटल हम इकसठ हजार रुपए का जब एक्सपेंस करेंगे तब जाके मैं अपने कंपनी का नाम हासिल कर पाऊंगा, मेरा कंपनी का नाम मुझे मिलेगा रजिस्ट्रेशन। अगर मैं किसी चार्टेड अकाउंटेंट को बोलूं मैं पैसे नहीं दूंगा तो वो मेरे लिए काम नहीं करेगा, जब वो मेरे लिए काम नहीं करेगा तो मेरा कंपनी बन नहीं पाएगा। तो ये खर्चे जो ये है जिसने कि आइडिया सोचा, इस आइडिया सोचने वाले व्यक्ति को हम साधारण अभी तक बोलते थे ऑनर, लेकिन क्योंकि आप कंपनी पे आ चुके हो तो इसका नाम थोड़ा सा बदल गया, promoter. ये कौन बन गया? और क्योंकि कंपनी जैसे ही हमारा बनेगा, कंपनी बनते ही एक बीच में एक वॉल आ जाता है। आप लॉ में पढ़ोगे Corporate will, जैसे ही कंपनी बनता है तो एक बीच में वॉल आ जाता है और ये बोला जाता है कि भैया मैं, तूने मुझे भले बनाया लेकिन मैं तो अब हूं अलग एंटिटी, ठीक है, और तुम हो एक अलग, तुम नौकरी करते हो, तुम जॉब कर रहे हो, ऐसे सोचा जाता है। अब ये जो है वो इसके लिए वर्क करता है, बदले में तुम्हें क्या मिलेगा सर? बदले में तुम्हें मिलेगा डिविडेंड, बदले में तुम्हें क्या मिलेगा? सैलरी मिल सकता है अगर आप डायरेक्टर वगैरह हो तो। तो यानी जैसे ही कंपनी बन गया तो इसका मतलब कंपनी अलग हो गया और ऑनर अलग हो गया। नाउ अब जब अलग कर दिया है तो जो promoter है वो बोलेगा भाई मैंने इकसठ हजार रुपए खर्च किए हैं, तुमने तो अलग कर लिया, तो इकसठ हजार मैंने तुम्हारे ऊपर लगाए हैं तो मुझे इकसठ हजार रुपए दो। तो जब ये इससे इकसठ हजार होगा तो कंपनी बोलेगा ठीक है भाई मैं तुम्हें एक काम करता हूं, मैं तुम्हें डिबेंचर दे देता हूं, मैं तुम्हें क्या करता हूं, डिबेंचर इशू कर देता हूं। तो जैसे ही ये डिबेंचर इशू करेगा, किसको इशू करेगा? ये promoter को करेगा। और ऐसे खर्चे जो कि ये खर्चे होते हैं, इस खर्चे को हम बोलते हैं pre incorporation expense, pre incorporation, pre incorporation expense. ऐसे खर्चे को बोला जाता है हमारा प्री इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस। तो यानी कंपनी कहेगा भैया मैंने प्री इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस हुआ और promoter को मुझे पैसे देने हैं, तो जर्नल एंट्री क्या ड्राइव करेगा कंपनी? कंपनी बड़ा बेसिक सा जर्नल एंट्री ड्राइव करेगा, बोलेगा pre incorporation expense, expense to promoter, और इसको हम एक और नाम से जानते हैं प्रीलिमिनरी एक्सपेंस, इस नाम से भी जानते हैं। तो pre incorporation expense to promoter भैया कितने, इकसठ हजार, और मैंने promoter को लाइबिलिटी बना दिया इकसठ हजार से। आगे इसको अब डिबेंचर देना है, कितने परसेंट, दस परसेंट डिबेंचर मान लेंगे, तो promoter to ten percent debenture, that is मैंने इकसठ को सोलह कर दिया, इकसठ। सर बीइंग क्या लिखोगे, प्री इनकॉर्पोरेशन अमाउंट ड्यू और इशू डिबेंचर टू promoter, ठीक है। अब समहाउ पॉसिबिलिटी बन सकता है कि डिबेंचर हम जो इसे दें, प्रीमियम पे दें, डिस्काउंट पे दें, तो वो जैसे हमने सीखा है वो कर लेंगे। इसका अगर आप क्वेश्चंस देना चाहते हो तो मैं बोल सकता हूं pre incorporation expense rupees sixty one thousand and issue debenture to promoter, मैंने रफली लिख दिया। तो ये चीजें आपको समझना होगा कि भैया promoter कौन है, ये कौन है, वो कौन है। बाकी आपका तो promoter के नाम से पूरा चैप्टर ही है कंपनी लॉ में, जिसमें से क्वेश्चंस भी आएगा कि भैया promoter होता क्या है, promoter करता क्या है, promoter कैसे वर्क करेगा, उसके एडवांटेजेस क्या है, डिसएडवांटेजेस क्या है, तो वो सारा एक पूरा का पूरा चैप्टर होगा, वो होगा दैट इज कंपनी लॉ में, ठीक है। तो इसका अलग से कोई क्वेश्चन है नहीं, आपके बुक में है नहीं दे रखा, तो मैंने अपना एग्जाम्पल दे दिया है। तो हो, मुझे लगता है कि ये ऐसा नहीं है कि समझ में नहीं आएगा, समझ में भी आ जाएगा और हो भी जाएगा। बताइए यहां तक किसी बच्चे को कोई डाउट है तो बताइए, यहां तक किसी बच्चे को कोई डाउट है तो बताइए, बताइए किसी बच्चे को यहां तक डाउट है तो। इवनिंग में हम सिक्स ओ क्लॉक क्लास रखेंगे और इवनिंग के अंदर हम अगला कोलेटरल सिक्योरिटी और इंटरेस्ट दो टॉपिक्स पेंडिंग रह गए हैं, उस टॉपिक को आज हम खत्म करके डिबेंचर को खत्म ही कर देंगे लगभग, ठीक है। आपके बुक में देख लेना कितने क्वेश्चन हैं डिबेंचर के, other than cash के सारे हो गए, तेरह क्वेश्चन है, थर्टीन ही है ना, हाँ तो थर्टीन में से मेरे ख्याल कितने तक हो गए हैं, कितने तक कर पाओगे?
आठ तक हो जाएंगे, ठीक है। चार पांच क्वेश्चंस रह जाएंगे तो वो फिर हम तब कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आज इवनिंग में, और इवनिंग में टू बी कंटिन्यू हम इसको करेंगे। जिन बच्चों को इमेज लेना है इमेज ले लीजिए, नहीं तो अभी फटाफट से दस मिनट बाद वीडियोस भी अपलोड हो जाएंगी और दस मिनट बाद आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। जिसको नोट जैसे करना है वैसे कर सकते हैं।